सदन को एक कहते हैं, बाहर दूसरे बात कहते हैं। ये सरकार चीन को क्यों डरते हैं? पाकिस्तान के खिलाफ लड़ने के लिए हमारा बीएसएफ काफी है, जरूरत से ज्यादा काफी है। अब चीन से लड़ने के लिए अपना ताकत बढ़ाओ और आम जनता को सच बताओ कि आज चीन हमारे जमीन के अंदर आके चौदह या पंद्रह किलोमीटर अतिक्रमण करके हुए हमारे जमीन को कब्जा कर रखे हैं। हमारे पहले हमारे फौज ने जहां गश्त लगाते थे, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, ये सारे गश्त लगाने के जो पेट्रोलिंग पॉइंट थे, सारे हमारे फौज को या आप गश्त लगाना बंद कर दिए हैं। ये चीनी फौज ने पैंगोंग झील में सेतु बना रहे हैं, डेपसांग और देमचौक में ये लोग अपना ठिकाना बना रहे हैं, शेल्टर बना रहे हैं। और ये Tawang में जो हुई है, अरुणाचल में जो हुई है, ये कांग्रेस पार्टी नहीं, उनकी पार्टी के एमपी तापिर गांव, उनके पार्टी के मंत्री किरण रिजिजू जी एक बार नहीं बार बार ये सदन में रखे हैं। सदन की ध्यान आकर्षण करने की और सरकार की ध्यान आकर्षण करने के लिए हर संभव प्रयास कर चुके हैं। उन्हीं की रिकॉर्ड पे आधार पे आप थोड़ा सोचो, कांग्रेस के खिलाफ इल्जाम लगाने में कोई फायदा नहीं। अब लद्दाख, लद्दाख से बरहोटी, उससे चुमार, देपसांग, देमचौक, सिक्किम, डोकलाम, अभी आ गया Tawang. हम सबको इसमें जरूर गहन ध्यान देना पड़ेगा। ये गंभीर मुद्दा हम देशवासियों के लिए, देशवासियों को हम अगर, अगर सही बात नहीं बताएं तो देशवासी के साथ हमारा ये अन्याय होगी। हिंदुस्तान की इस पार्लियामेंट में 1962 में जब जवाहरलाल नेहरू, स्वर्गीय जवाहरलाल नेहरू प्रधानमंत्री थे, तब ये चीन और हिंदुस्तान के बीच जो जंग हुई थी उस विषय को लेकर चर्चा करने के लिए मांग उठे थे। जवाहरलाल नेहरू साहब ने, स्वर्गीय जवाहरलाल नेहरू साहब ने एक सौ पैंसठ एमपी की बात सुनी, घंटों भर चर्चा हुई, तो क्या विपक्ष को हमें बोलने का मौका नहीं दिया उस समय? और हम जंग नहीं, अभी सिर्फ झड़प हुई है, वो झड़प के समय भी, भी हमें बोलने का मौका ना देते हैं। जंग की बात छोड़ ही दो, एक झड़प के मुद्दे पे बोलने का मौका ना देते हैं। और जो जवाहरलाल नेहरू जंग होते हुए भी घंटों घंटों भर चर्चा करते हुए एक सौ पैंसठ एमपी ने शिरकत किए थे, ये इतिहास बताते हैं।